हाईलो गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने मोवाईल फून से जीमेल एकाउंट को डिलीट कैसे करें हमेशा के लिए तो हाँ गाईज आप बहुत ही आसानी तरीका से अपने मोवाईल फून से जीमेल एकाउंट को डिलीट कर सकते हैं और आपको step by step भी बताने वाला हूँ तो देर कीस बात की इस वीडियो में पूरे लाश्टे तक बने रहें और अपने mobile phone से Gmail account को delete करना सिखेंगाइस एकदम आसान सा तरीका में बताऊंगा चोटी सी वीडियो है तो ज्यादा time को waste नहीं करते हैं चलिए वीडियो को start कर लेते आपको अपने mobile के screen पर Gmail application को open कर लेना होगा क्या करना होगा यहां पर Gmail application को open कर लेना हो तो जैस्ट मैंने Gmail application open कर लिया गया फिर आपकी सामने इस तरह का page open होका रहाएगा तो right side में एक profile का icon बना हुआ है तो देख सकते हैं जहां पर आपका प्रोफाइल पिक्चर रहाएग फिर आपकी सामने इस तरह का page open होकर आया गाइस तो आपको जिस भी Gmail account को delete करना चाहते है उसको पहले आपको login करना है लोग इन करने के लिए कुछ नहीं गाइस आप सिंपल उस Gmail account पर simple click करेगा तो आपका login हो जाएगा तो एक बात आपको यहां पर ध्यान डखना है जो भी Gmail account को delete करना सोच समझ के करना कोई जल्दी वाजी नहीं तो अग्दम आपको दियान से देख लेना पहले किस account को मुझे delete करना है उसी account को simple login कर लेना पहले तो चलिए मैं यहां पर login कर लेता हूं देखिए यहां पर welcome bro VIP करके हमारा Gmail account यह login हो चुका है फिर आपको यहां पर corner म profile वाले picture पर simple click कर लेना फिर आपके सामने सित्रा का page open होकर आएगा तो यहां पर देखिए गूगल account लिखा हुआ ऐगर आप में manage your Google account अगर इसा बेकल इस पर हमारे यहां पर Google account आया है घर आपके सामने इस तरह पैज open होकर आएगा फिर आपको नीचे थोड़ा सा scroll करना है यहां पे लिखा हुआ लगाइस थोड़ा सा और यहां पर देखिए मैंने बता देता हूं ग्याइस यहां पे दीखिए आपको download your data जितने भी आपकी Gmail account में photos है, contact number है और भी जैसे कुछ भी आप उसमें रखे हैं Gmail account में तो आपको उसे पहले download कर लेना, download your data पर simple click करके अपने Gmail account का पूरा data को पहले download कर लेना, download करने की बाद आपको नीचे scroll down करना, एकदम last में आ जाना, फिर आपको यहाँ पर एक option दिखाई दे रहागा, delete your Google account, तो simple उस पर आपको click कर लेना, यहाँ पर, जैसे आप delete your Google account पर simple click करेंगे, तो आपकी सामने एक नया page open होकर आएगा, फिर आपकी सामने इस तरह का page open होकर आएगा, और यहाँ पर आपका Gmail account भी आ जाएगा, और नीचे में देखी लिखा हूँ अटर your password, तो आपका Gmail account को जो भी password होगा, आपको यहाँ पर tap कर लेना, inbox में, जो भी आपका होगा password, तो मैं यहाँ पर tap कर लेता हूँ, अगर आपको password याद नहीं, तो Gmail account में ही मिल जाएगा, बहुत ही आसानी तरीका से, तो चलिए मैं यहाँ पर अपना password को tap कर लिया है, फिर आपको क्या गरना होगा, यहाँ पर next का option दिखाई दे रहोगा, उस पर next वाले option पर simple click कर लेना, फिर यहाँ पर थोड़ा सा आपको wait कर लेना है, यहाँ पर भी loading लेता है, फिर आपके सामने इस तरह का page open हो करेंगा, तो यहाँ पर भी आ चुक है हमारा download your data, तो guys आपको आपी नीचे scroll down करना, एकदम last आ जाना है, और यहाँ पर दोनों box म आपको नीचे में, फिर आपको नीचे में delete account का option दिखाई दे रहे होगा, simple उस पर click कर लेना, जैसे आप delete account पर simple click करेंगे, आपका account जो delete हो जाएगा, तो फिलाल मैं अपने account को अभी delete नहीं करना चाहता हूं, आपको वहाँ पर click कर लेना, तो उमीद करता हूं, यह वीडि वीडियो को एक लाइक करें, प्यारासों कोमेंग करें, और सब्सक्राइब करके बेलेकन कॉल पे दवालना भूलेत हो गया, चलिए नेक्स वीडियो में मिलते हैं